हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Solution Hub पर। आज हम करने वाले हैं Class 7th computer के एडिशनल बुक Hyperlink का चैप्टर नंबर जो 9 है Looping Statements, उसके Question-Answer आज हम करने वाले हैं। तो चलिए Question-Answers की तरफ ही बढ़ते हैं। ब्रेन डेवलपर ए एक्सरसाइज दी हुई है फिल इन द ब्लैंक्स। पहला फिलअप दिया हुआ है dash means repeated execution of a statement और a set of statements in a program. मतलब कि अगर हम किसी भी प्रोग्राम के अंदर कोई स्टेटमेंट है, उसका सेट है या फिर किसी स्टेटमेंट है, उसको रेगुलर रिपीट करना चाहते हैं, तो उस रेगुलर रिपीटेशन को क्या कहेंगे हम? उस रेगुलर रिपीटेशन को कहते हैं लूपिंग। तो लूपिंग मीन्स होता है किसी चीज़ का रिपीट होना रेगुलर, और रिपीट होकर उसका एग्जीक्यूट होना या फिर रन होना। सेकेंड है the dash variable keeps track of the numbers of times a process is executed. अब एक वेरिएबल होता है जिसका नाम क्या होता है? Control variable. कंट्रोल वेरिएबल क्या काम करता है कि एक प्रोग्राम जो है या फिर एक, अ, कोई भी आपने स्टेटमेंट है वो कितनी बार रेगुलरली रिपीट हुई है, एग्जीक्यूट हुई है, उन नंबर्स को ट्रैक करना, उस नंबर की जांच करना क्या कहलाता है? कंट्रोल वेरिएबल के अंदर आता है। For statement is always used along with the dash statement. तो जब भी हम फॉर स्टेटमेंट का यूज़ करते हैं तो फॉर स्टेटमेंट के जस्ट बाद कौन सी नेक्स्ट स्टेटमेंट का यूज़ किया ही जाता है। द डैश स्टेटमेंट इंक्रीमेंट्स या decrements the value of the control variable. तो कौन सी स्टेटमेंट होती है जिससे कि हम कंट्रोल वेरिएबल के अंदर किसी भी वैल्यू को इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हैं? हमने प्रैक्टिकल में भी देखा था वो कौन सा स्टेटमेंट है, स्टेप स्टेटमेंट है, जिससे एक के बाद अगर हम 3 प्रिंट करवाना चाहते हैं, फिर 5, फिर 7, तो वो स्टेप स्टेटमेंट के थ्रू करवा सकते हैं। बी एक्सरसाइज है ट्रू और फॉल्स की। So there can be maximum of 9 loops within a loop. तो हमने ये चैप्टर के अंदर ही पढ़ा था कि एक लूप के अंदर हम कितने मैक्सिमम लूप्स का यूज़ कर सकते हैं, तो 9 लूप्स का कर सकते हैं, इसलिए स्टेटमेंट ट्रू होगी। Looping technique reduces the number of instructions. तो लूपिंग करते हैं या लूपिंग टेक्निक यूज़ करते हैं तो उससे क्या हमारे जो मतलब, अ, इंस्ट्रक्शंस लिखते हैं वो हमें कम लिखनी पड़ती हैं, रिड्यूस हो जाती हैं। तो बिल्कुल सही बात है ये, अगर हम लूपिंग स्टेटमेंट का यूज़ करते हैं तो हमें कम से कम इंस्ट्रक्शंस का यूज़ करना होता है, इसलिए ये ट्रू होगा। In nested loop the inner most will be executed at last. तो बिल्कुल गलत है ये। नेस्टेड लूप में हमने देखा था कि जो इनर मोस्ट लूप होता है, जो इनर लूप होता है वो सबसे पहले एग्जीक्यूट होता है, और जो आउटर लूप होता है वो बिल्कुल लास्ट में होता है। तो अगर यहाँ पर आउटर लूप लिखा होता तो ये ट्रू होता, और अगर यहाँ पर inner loop will be executed at the very first लिखा होता तो ये ट्रू होता। ठीक है, अब ये एट लास्ट लिखा हुआ है तो ये फॉल्स ही होगा।
फोर्थ है the same control variable can be used in different loops. तो ये भी बिल्कुल गलत होगा। अगर हम अलग अलग लूप्स यूज़ कर रहे हैं तो उसमें हम क्या सेम कंट्रोल वेरिएबल यूज़ कर सकते हैं? नहीं कर सकते। हम एक कंट्रोल वेरिएबल का डिफरेंट लूप में एक बार ही यूज़ कर सकते हैं, तो इसलिए फॉल्स होगा। फिफ्थ है step value can never be negative. तो ये फॉल्स होगा। स्टेप वैल्यू जो है वो पॉजिटिव भी हो सकते हैं, पॉजिटिव नंबर्स भी हो सकते हैं और नेगेटिव नंबर भी हो सकते हैं। तो ये ज़रूरी नहीं है कि ये पॉजिटिव ही हो, नेगेटिव भी हो सकते हैं, तो इसलिए स्टेटमेंट फॉल्स होगी। अब नेक्स्ट है multiple choice questions, MCQs. So first MCQ है dash statement increments the value of the control variable by one and directs the program control back to the for statement. तो ऐसी कौन सी स्टेटमेंट होती है जिससे कि मतलब हम पहले जिसमें मतलब फॉर स्टेटमेंट का यूज़ करते हैं और फिर उसके बाद कौन सी स्टेटमेंट यूज़ होती है, जो स्टेटमेंट यूज़ होती है उसके बाद फिर वापस रिटर्न कर जाते हैं फॉर स्टेटमेंट के अंदर। तो यहाँ पर ही होती है नेक्स्ट स्टेटमेंट यूज़, जिसके थ्रू क्या है, पहले फॉर स्टेटमेंट चली, फिर नेक्स्ट चली, फिर वापस फोर में जाकर वो वैल्यू चेक करता है, अगर वो वैल्यू सही है तो वापस नेक्स्ट में आता है और अगर नहीं है तो वो एंड में चला जाता है। ये हम प्रैक्टिकल में देख चुके हैं। तो इसका आंसर होगा option number C next. Second है the dash variable is assigned an initial value and a final value. तो ये वेरिएबल होता है कंट्रोल वेरिएबल, जिसमें कि इनिशियल वैल्यू यानी कि स्टार्टिंग वैल्यू भी होती है, जिसमें जैसे हमने देखा था I is equal to one to ten, ऐसे हमने एक एग्जांपल देखा था शायद करके प्रैक्टिकल में। तो वो किसके अंदर आती है, कंट्रोल वेरिएबल के अंदर आती है, ध्यान रखिएगा। थर्ड है dash statement shifts the control back to the do until statement. तो ये होते हैं लूप स्टेटमेंट। लूप स्टेटमेंट क्या में क्या होता है, डू अंटिल का जब हम यूज़ करते हैं तो वो कंट्रोल कर देता है, मतलब कंट्रोल बैक कर देता है शिफ्ट, जिससे कि हम लूप का रेगुलर यूज़ कर सकें। मतलब एक लूप यूज़ किया, फिर डू अंटिल लगाया, फिर वापस से दूसरा लूप चलेगा, फिर डू अंटिल, फिर तीसरा, फिर डू अंटिल, फिर चौथा, फिर डू अंटिल, इस तरह से रेगुलरली लूप कंट्रोल हो सकते हैं जब तक हम चाहते हैं, डू करना चाहते हैं। अब फोर्थ है dash function is use to find the remainder after division. तो ये हमने लास्ट में पढ़ा था, ये होता है मोड फंक्शन, जो क्या है, हम जो भी वैल्यू है डिवाइड करने के बाद आती है, उसके बाद जो भी रिमाइंडर बचता है वो मोड फंक्शन के थ्रू हम फाइंड कर सकते हैं। अब आपके आंसर्स Question-Answer है नोटबुक वाले जो हैं। पहला क्वेश्चन है लूपिंग टर्म क्या होती है। So looping means repeated execution of a statement और a set of statements. Looping का क्या मीनिंग होता है कि या तो एक स्टेटमेंट है या काफ़ी सारे स्टेटमेंट्स का एक सेट है, उसको रेगुलर रिपीट करना क्या कहलाता है, looping. It helps in reducing the number of instruction and also the memory space which makes the program concise. अब लूपिंग हमें किस चीज़ के लिए हेल्प करता है कि हमें कम से कम इंस्ट्रक्शंस लिखनी पड़ती है, जिससे कि हमारा मेमोरी का स्पेस है वो भी कम यूज़ होता है और हमारा प्रोग्राम भी काफ़ी आसानी से बन जाता है।
सेकंड क्वेश्चन है define the for next looping statement. तो फॉर नेक्स्ट Looping Statement बतानी है। The process of using multiple counters in a large programs is very tedious task. अब काफ़ी सारे मतलब एक प्रोग्राम के अंदर ही काफ़ी सारे प्रो, अ, हमें लाइंस लिखनी पड़े, इंस्ट्रक्शंस लिखनी पड़े, तो वो काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट टास्क हो जाता है बड़े प्रोग्राम्स के अंदर। So the process of repeating a program segment in a loop can be simplified and control by using for next statement. तो अगर हमें एक ही प्रोग्राम के अंदर काफ़ी बड़ा प्रोग्राम लिखना हो और काफ़ी सारे काउंटर्स यूज़ करने हो तो उसके लिए हम, अ, इसको आसान बनाने के लिए लूप का यूज़ कर सकते हैं और उस लूप में क्या यूज़ करेंगे हम, फॉर नेक्स्ट स्टेटमेंट यूज़ करेंगे, जिससे कि ये आसानी से काउंटर चलते रहें। थर्ड है what is the difference between while wend and do until. तो वाइल वेंड और डू अंटिल के बीच डिफरेंस पूछा हुआ है। So sometimes a loop has to be executed repeatedly while a given condition remains true. तो कई बार क्या होता है कि कोई कंडीशन हमें बार बार रिपीट करवानी होती है, जब वो ट्रू रह रही हो तो ऐसी कंडीशन में वाइल वेंड का यूज़ करते हैं। और कई बार क्या होता है, sometimes a loop has to be executed repeatedly while a given condition remains false और बिकम ट्रू। अब वाइल वेंड में क्या था, जब ट्रू होती है तब हम रिपीट करवाना चाहते हैं, तो इसमें क्या होता है कि कई बार फॉल्स हो जाती है कंडीशन और कई बार ट्रू रहती है, तो ऐसी कंडीशन में हम डू अंटिल स्टेटमेंट का यूज़ करते हैं, ध्यान रखिएगा। यही फ़र्क है, अगर इसमें ट्रू रहती है इसलिए वाइल वेंड करवाते हैं, इसमें फॉल्स या ट्रू रहती है इसलिए हम डू अंटिल करवाते हैं। लास्ट क्वेश्चन है what is nested loop. So the use of one for next statement within the another for next statement is known as nested for next statement. तो एक फॉर नेक्स्ट स्टेटमेंट का दूसरी फॉर नेक्स्ट स्टेटमेंट के साथ जब हम यूज़ करते हैं तो इस तरह के प्रोग्राम क्या कहलाते हैं, नेस्टेड फॉर नेक्स्ट के स्टेटमेंट कहलाते हैं। The for next which lie outside और encloses the second for next statement is called outer loop. तो जो मतलब बाहर की तरफ कवर कर रहा है, अ, या बाहर की तरफ रह रहा है सेकंड फॉर नेक्स्ट स्टेटमेंट, वो क्या कहलाता है, आउटर लूप। और जो अंदर की तरफ रहता है छोटा, वो क्या कहलाता है, इनर लूप। आपको एग्जांपल दिखा देता हूँ, हमने पढ़ा था चैप्टर के अंदर ही। नेस्टेड फॉर नेक्स्ट स्टेटमेंट हम देख चुके हैं ऑलरेडी चैप्टर के अंदर। ये देखिए नेस्टेड फॉर नेक्स्ट का हमने ये एग्जांपल भी दे-, देखा था, सिंटैक्स देखा था, जिसमें ये जो बाहर वाली डंडी आ रही है ये किसकी है, आउटर लूप की, जो कि पहले स्टार्ट होता है लेकिन लास्ट में ख़त्म होता है। जो इनर लूप है वो पहले रन होता है, यानी कि मतलब बाद में शुरू होकर और पहले ख़त्म होता है, मीन्स पहले एग्जीक्यूट होता है। और जो पहले शु-, शुरू होकर बाद में ख़त्म होता है वो आउटर लूप होता है, वो बाद में ख़त्म होता है। ध्यान रखिएगा इस चीज़ का, ठीक है। और इसी के साथ हमारा ये जो नाइन्थ चैप्टर है ये भी पूरा हो चुका है। अब हमारा एक ही चैप्टर बचा है Class 7th कंप्यूटर का, तो वो भी जल्द ही हम कवर कर लेंगे। तो जुड़े रहिए Solution Hub के साथ और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कीजिए। Thank you.